हेलो एवरीबॉडी, मैं doctor Taufiq Hussain, associate professor in higher education. आज हम राजस्थान के एकीकरण के विषय में चर्चा करेंगे, जिसको integration of princely state of Rajputana या जिसको फॉर्मेशन ऑफ राजस्थान हम कह सकते हैं, या हम कहें कि राजपूताना की रियासतों का विलय, ये राजस्थान के निर्माण की प्रक्रिया। देखिएगा, आप जानते हैं कि राजस्थान के एकीकरण से हमारा तात्पर्य क्या है। राजस्थान के एकीकरण से हमारा तात्पर्य है कि वर्तमान जो आप आधुनिक राजस्थान देख रहे हैं, ऐसा राजस्थान है वो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से पहले नहीं था, अपितु राजस्थान में अनेक देसी रियासत थी और राजपूताना के नाम से जाना जाता था। लेकिन राजस्थान के इतिहास के जनक कर्नल टॉड ने ये राजस्थान नाम दिया। राजस्थान, ये वर्तमान राजस्थान या जिसको हम आधुनिक राजस्थान कहते हैं, ये वर्तमान राजस्थान अनेक चरणों से गुजरता हुआ एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के अंदर वो वर्तमान राजस्थान बना और इस प्रक्रिया में आठ वर्ष सात माह और चौदह दिन वो लगे। तो इसको राजस्थान का एकीकरण कहा जाता है कि जो <coughs> जिसके फलस्वरूप आधुनिक राजस्थान का <coughs> निर्माण हुआ। जैसा कि आप जानते हैं कि आधुनिक राजस्थान के निर्माण आ, किस प्रकार हुआ, उससे पहले हमें ये जानना चाहिए कि जिस समय भारत पे अंग्रेज़ों का शासन था, उस समय भारत के अंदर है भारत है वो मुख्य रूप से वो दो भागों में विभाजित था, जिसको ब्रिटिश भारतीय प्रांत और देसी रियासत कहा जाता था। ब्रिटिश ब्रिटिश भारतीय प्रांत का तात्पर्य यह था कि भारत के वे वह भाग जिस पर अंग्रेज़ों का सीधा नियंत्रण था उसको ब्रिटिश भारतीय प्रांत कहा जाता था, और भारत का वह भाग जिस पर या स्थानीय जो शासक है उनका शासन था और जो ब्रिटिश सर्वोच्चता को है वो स्वीकार कर रखा था, उनको देसी रियासत है वो कहा जाता था। तो इस प्रकार भारत के अंदर जिस समय भारत आज़ाद हुआ तो उस समय भारत के अंदर पाँच सौ पैंसठ देसी रियासत थी और एक तरह से उस समय भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली थे या और इस समय भारत के जो गवर्नर जनरल वो लाल माउंटबेटन थे। तो भारत भारत के अंदर जो ये पाँच सौ पैंसठ देसी रियासत थी, उनके एकीकरण की जो प्रक्रिया है वो तो क्लीमेंट एटली ने जो भारत की स्वतंत्रता की घोषणा की थी उसके समय से प्रयास शुरू हो जाते हैं और पाँच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इन रियासतों का भारत संघ में विलय के लिए है वो एक प्रकार से है वो एक रियासती विभाग है उसका गठन भी कर दिया जाता है। और उस रियासती विभाग का जो अध्यक्ष है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल को बना दिया जाता है और रियासती विभाग का जो सचिव है वो वी पी मेनन को बना दिया जाता है। और इस जो जो रियासती विभाग है इसका प्रमुख दायित्व ये था कि वो इन विभिन्न रियासतों से विलय पत्र पर वो हस्ताक्षर करवाएँ।
तो देखिएगा जो माउंटबेटन योजना है, लेकिन जो माउंटबेटन योजना है उसमें आप जानते हैं कि ये प्रावधान कर दिया गया था कि भारत और पाकिस्तान को दो नए राष्ट्र है वो बना दिए जाएँगे। और इसके साथ ही ये प्रावधान भी कर दिया गया था कि देसी रियासतों को ये स्वतंत्रता दे दी गई थी कि वो या तो अपना स्वतंत्र अस्तित्व रख सकती हैं या पाकिस्तान में मिल सकती हैं। तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या है कि भारत की एकता और अखंडता है वो खतरे में पड़ गई थी, क्योंकि वो भारत की जो देसी रियासत है वो यदि स्वतंत्र अस्तित्व रखती हैं तो ऐसी स्थिति में भारत की एकता को खतरा था और पाकिस्तान में मिलती है तो भारत के एक विभाजन नहीं, भारत के अनेक अनेक खंडों के अंदर वो भारत विभाजित हो जाता है। लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता है और उनके सदप्रयास से है ये देसी रियासतों का एकीकरण किया गया। तो जो पाँच सौ पैंसठ देसी रियासतों का एकीकरण है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल और उनकी टीम के द्वारा किया गया। उसमें पाँच सौ पैंसठ देसी रियासतों में उस समय राजस्थान के अंदर उन्नीस देसी रियासत थी, जिसमें अलवर है, भरतपुर है, धौलपुर है, करौली है, कोटा है, बूंदी है, झालावाड़ है, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा है, शाहपुरा, टोंक, किशनगढ़ है, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर, उदयपुर और सिरोही। ये उन्नीस देसी रियासत थी और तीन ठिकाने थे। कुशलगढ़ था जो बांसवाड़ा के अंदर था, जयपुर के अंदर लावा था और अलवर के अंदर नीमराना, ये तीन ठिकाने थे। तो राजस्थान की स्थिति है उसमें उन्नीस देसी रियासत थी और तीन ठिकाने थे और एक केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा था। तो उन्नीस उन्नीस देसी रियासत है वो और तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश को मिला करके है वो वर्तमान राजस्थान है, उसका निर्माण है वो किया गया। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इन इस इससे जो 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 भारत स्वतंत्रता अधिनियम उसमें जो प्रावधान किया गया कि वे रियासतें जिनकी आय है वो एक करोड़ रुपए से अधिक हो और जिनकी जनसंख्या है वो दस लाख से अधिक हो, वे अपना स्वतंत्र अस्तित्व रख सकती हैं। तो इस शर्त के अंतर्गत राजस्थान की चार रियासत थी, जिसमें उदयपुर है, जयपुर है, बीकानेर और जोधपुर, ये चार रियासत थी जो अपना स्वतंत्र अस्तित्व रख सकती थी। तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या है कि भारत की एकता और अखंडता है वो वो खतरे में वो पड़ सकती थी। तो लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि एकीकरण की के एकीकरण की जो प्रक्रिया है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के प्रयास से हुई, लेकिन राजस्थान के एकीकरण की अनेक समस्याएँ थी और उन समस्या की हम चर्चा करें तो सबसे बड़ी समस्या तो ये थी कि जो जो स्वच्छता की समस्या थी। और स्वच्छता की समस्या ये थी कि देसी रियासत है वो उनका ये तर्क था कि वे हमेशा ही है वो सार्वभौमिक शक्तियाँ रही हैं और क्योंकि उनकी जो संधि है वो सीधी ब्रिटिश सम्राट के साथ है और उनकी जो संवैधानिक स्थिति है उनकी इच्छा के विरुद्ध वो किसी भी अन्य सत्ता को स्थानांतरित नहीं की जा सकती, सत्ता को स्थानांतरित नहीं किया जा सकता। तो उनका मानना था कि हालाँकि उनको अंतर्राष्ट्रीय मंच से है वो एक स्वतंत्र इकाई के रूप का दर्जा नहीं दिया गया, लेकिन फिर भी वो स्वतंत्र है। तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या है कि उनको किसी में विलय नहीं किया जा सकता। तो ऐसी स्थिति में देशी रियासतों की स्वच्छता का जो प्रश्न है वो सबसे बड़ा था और उसके कारण से है वो देशी रियासत है उनको बाध्य नहीं किया जा सकता था एक उस प्रावधान के अंतर्गत है भारत संघ मिलने के लिए। तो और इसके अलावा कुछ शासक हैं, देशी रियासत के जो शासक हैं उनका जो अलग अलग मत था कि वो किस तरह से है वो जो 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 राजस्थान के अंदर, जो जो राजस्थान संघ के अंदर है वो मिलेंगे। मतलब विलेय से संबंधित उनकी अलग अलग प्रकार के दृष्टिकोण थे। जैसे हम चर्चा करें कि जो उदयपुर के महाराजा भूपाल सिंह है वो राजस्थान, गुजरात और मालवा को मिला करके है वो एक तरह से राजस्थान जो यूनियन बनाने के पक्ष में थे और इसके लिए उन्होंने एक सभा भी आयोजित की थी। लेकिन जयपुर, बीकानेर और जोधपुर के जो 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 शासक है उन्होंने जो भोपाल सिंह का साथ नहीं दिया और उसके कारण से भोपाल सिंह का, का कोई का ये विचार है वो साकार नहीं हो सका। उसी प्रकार से कोटा के महाराज जो भीम सिंह है वो कोटा बूंदी झालावाड़ को मिला करके वो हाड़ौती संघ बनाने का जो प्रयास कर रहे थे, लेकिन उनका ये प्रयास सफल नहीं रहा। डूंगर के महाराज लक्ष्मण सिंह है वो एक अलग ही बांगड़ संघ है वो बनाने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन ये प्रयास भी उसका सफल नहीं रहा। तो इस तरह से क्या है कि देशी रियासतों के जो शासक हैं वो उनका राजस्थान राजस्थान का जो विलय के के संदर्भ में अलग अलग मत मतांतर थे। तो उस वो मत मतांतर है वो एक प्रकार से है वो राजस्थान के एकीकरण के अंदर वो जो बाधा उपस्थित कर रहा था। तो एक एक, एक प्रकार से हम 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 ये कहें कि न केवल एकीकरण के अंदर ये ये बाधा थी, एकीकरण किस तरह से किया जाए इसके इसके संदर्भ में मत मतांतर थे। अपितु जोधपुर के शासक जो हुनवंत सिंह है वो तो मोहम्मद अली जिन्ना से मिलकर के पाकिस्तान में सम्मिलित होना चाहता था, आ, लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल के प्रयास से है उनको ये ऐसा ऐसा नहीं नहीं होने दिया। क्योंकि आप जानते हैं कि जोधपुर के शासक हुनवंत सिंह है वो भोपाल के शासक, भोपाल के जो नवाब है उनके साथ है वो, वो, वो मिलकर के है वो रियासत को पाकिस्तान में मिलाना चाहते थे जोधपुर के महाराजा हुनवंत सिंह। लेकिन जो एक एक प्रकार से जो उस समय जो सुमनेश जी जोशी हैं उनका जो एक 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 एक, एक जो पत्र था, एक एक समाचार पत्र निकलता था रियासत, उन उनके अंदर उन्होंने ये खुलासा कर दिया कि जोधपुर के महाराजा हुनवंत सिंह है वो भोपाल के नवाब के साथ मिलकर के पाकिस्तान में मिलना चाहते हैं। तो ऐसी स्थिति के अंदर है वो हुनवंत सिंह का ये सपना है वो भी साकार वो नहीं हो सका। तो इसके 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 जो इसके अतिरिक्त है वो राजस्थान के एकीकरण की, की अनेक समस्याएँ थी, लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता है उससे ये नहीं हो सका। दूसरी समस्या की यदि बात करें, शासकों के विभिन्न मतों की मतमतांतर है या स्रोतता, देशी रियासतों की स्रोतता की समस्या है, और सामंत वर्ग भी इसका विरोध कर रहा था एकीकरण का, क्योंकि सामंत वर्ग को ये चिंता थी कि उनके जो विशेषाधिकार है, यदि एकीकरण हो गया तो ऐसी स्थिति में उनके विशेषाधिकार है वो समाप्त हो जाएँगे। यही नहीं, जो राजस्थान की जो किसान सभा है, जो मेवाड़ की भील है, वो भी एक तरह से क्या है कि उदयपुर में उन्होंने एक गुलाबबाग के अंदर एक सभा आयोजित की थी और वो भी राजस्थान के अंदर विलय का जो विरोध कर रहे थे। और भरतपुर के जो जाट हैं वो किसान सभा के जो के तत्वाधान के अंदर है, वो भरतपुर के अंदर है, वो एक सभा कर करके वो भी एक प्रकार से राजस्थान के विलय का विरोध कर रहे थे। तो इस प्रकार से राजस्थान के एकीकरण की अनेक समस्याएँ थी, जिसमें जो देशी रियासतों की जो स्वच्छता की समस्या थी, शासकों के विभिन्न मत मतांतर थे, जो सामंती वर्ग है, जो किसान वर्ग है, वो भील है और भरतपुर के जाट है आदि, वो एक तरह से क्या है कि एकीकरण का विरोध कर रहे थे। तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या है कि राजस्थान के एकीकरण के अंदर है वो बाधाएँ उत्पन्न हो रही थी, लेकिन इन बाधाओं के बावजूद भी है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता और उनके जो अथक परिश्रम है उसके कारण से वो राजस्थान का जो एकीकरण है वो संभव हो सका। तो जैसा कि आप जानते हैं कि राजस्थान का जो एकीकरण है वो सात चरणों के अंदर संपन्न हुआ और एकीकरण के, की, की ये जो प्रक्रिया है वो जो एकीकरण का जो रथ है वो 18 मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस के अंदर जो शुरू हुआ था और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को समाप्त होता है और इसमें आठ वर्ष सात माह और चौदह दिन वो लगते हैं। इसकी हमने चर्चा की। तो इसमें जो बीकानेर रियासत की जो शार्दुल सिंह है उसने जो जो है सात अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को है वो विलय पत्र पर सबसे पहले हस्ताक्षर किए थे। जो राजस्थान की प्रथम रियासत थी बीकानेर रियासत, जिसने जो जिसके शासक शार्दुल सिंह ने विलय पत्र पर सबसे पहले हस्ताक्षर किए और धौलपुर का जो उदयमान सिंह है उसने विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने वाला है वो सबसे अंतिम है वो रियासत है वो कही जा सकती है। इसके अलावा जैसे रियासतों से संबंधित है वो कुछ बातें हमें ये भी ध्यान रखनी चाहिए कि इस समय राजस्थान की जो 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 जो, जो सबसे बड़ी रियासत थी क्षेत्रफल की दृष्टि से वो मारवाड़ रियासत थी उन उन्नीस रियासतों के अंदर, और शाहपुरा वो जनसंख्या और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत थी, और मेवाड़ है वो सबसे प्राचीन रियासत थी, और झालावाड़ है वो सबसे नवीन रियासत हम कह सकते हैं, और जो टोंक रियासत है उसके बारे में कह सकते हैं कि राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत थी, और भरतपुर और धौलपुर है उसके अंदर जो जाट रियासत थी, और जो जो करौली और जैसलमेर है जो दो, दो ऐसी रियासत थी जिस पर यादव वंश का वो शासन था। और आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि उस समय जो जो विलय पत्र पर जो बांसवाड़ा के जो शासक चंद्रवीर सिंह हस्ताक्षर कर रहे थे तो उन्होंने ये कहा था कि मैं एक अपने डेथ वारंट पर उस पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ, अर्थात वो विलय पत्र पर वो हस्ताक्षर नहीं करना चाहते थे। लेकिन सरदार वल्लभ पटेल ने किसी को समझा करके, किसी को धमका करके Rajasthan के एकीकरण वो, वो को संभव बनाया। और Rajasthan के अंदर जो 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 टोंक और झालावाड़ ऐसी रियासत थी जिसका निर्माण है वो अंग्रेज़ों ने किया, ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। और आप ये भी ध्यान रख सकते हैं कि Rajasthan के अंदर कोटा एकमात्र रियासत थी जिसका निर्माण है वो मुगलों ने किया। तो इस तरह से हम कह, हम कह सकते हैं कि Rajasthan के एकीकरण की अनेक समस्याएँ थी, लेकिन उन समस्याओं, इन चुनौतियों का जो समाधान है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया। और एकीकरण की जो प्रक्रिया जो प्रारंभ होती है वो 18 मार्च 1948 है, या कुछ इतिहासकार 17 मार्च कहते हैं, लेकिन 18 मार्च 1948 है वो Rajasthan के एकीकरण का जो प्रथम चरण है वो पूरा होता है मत्स्य संघ के निर्माण के साथ ही। तो Rajasthan के एकीकरण का जो प्रथम चरण है 7 चरणों में हुआ, जिसमें प्रथम चरण है वो मत्स्य संघ का निर्माण था और इसका निर्माण 18 मार्च 1948 को हुआ। और इस 18 मार्च 1948 को इस संघ का निर्माण हुआ। उसके अंदर Rajasthan की जो चार रियासत हैं, जिसमें है अलवर है, भरतपुर है, धौलपुर और करौली है, इन चार रियासतों को है वो आ, को मिलाकर के मत्स्य संघ का निर्माण करवाया गया। और इस संघ की जो राजधानी वो अलवर रखी गई और इस संघ का जो उद्घाटन है उस समय का जो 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 केंद्रीय मंत्री थे एन वी गाडगिल है, उन्होंने भरतपुर के अंदर है इस संघ का उद्घाटन वो किया। और इस संघ का जो प्रधानमंत्री है वो शोभाराम कुमावत जी को बनाया गया। और जो राज प्रमुख है वो उदयपुर के महाराजा जो जो उदय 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 उदयभान सिंह है उनको राज प्रमुख बनाया गया। और गणेश पाल है करौली के महाराज गणेश पाल है उसको उपराज प्रमुख है वो बनाया गया। और इस संघ का जो प्रधानमंत्री जैसे आप बताते हैं कि वो शोभाराम कुमावत अलवर के है, उनको है वो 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 एक एक तरह से प्रधानमंत्री है, वो इस संघ का वो बनाया गया। तो इस संघ को सबसे पहले इसलिए लिया क्योंकि इस संघ इस संघ यहाँ पर क्या है कि सांप्रदायिक जो तनाव है वो हो गया था। और क्योंकि इसी समय महात्मा गांधी जी की भी हत्या हो गई थी, तो महात्मा गांधी जी की हत्या के अंदर है वो अलवर के जो जो जो, जो शासक हैं उनको और उनके उनको उनको एक तरह से वो सीधा है वो उत्तरदायी ठहराया गया था। और जो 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 एक, एक तरह से क्या है कि सब सांप्रदायिकता के कारण से क्या है कि इनका जो प्रशासन है वो भारत भारत सरकार ने वो सीधा अपने नियंत्रण में वो ले लिया था। और ऐसी स्थिति के अंदर जो धौलपुर और करौली के जो शासक है उन्होंने विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने की स्वीकृति भी दे दी थी। तो ऐसी स्थिति में क्या कि इनकी जो धौलपुर और करौली जो ये जो अलवर और भरतपुर है उनकी जो भौगोलिक और सांस्कृतिक स्थिति है, ये चारों जो प्रदेश है उनकी सांस्कृतिक स्थिति है वो भी एक प्रकार से समरूप थी। और आप ये भी कह सकते हैं कि इस संघ का नाम है वो के मुंशी ने जो इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को ध्यान में रखते हुए इसका नाम मत्स्य संघ रखा, क्योंकि महाभारत काल में यह प्रदेश मत्स्य प्रदेश के नाम से जाना जाता था। इसलिए इसका नाम है वो के मुंशी के सुझाव पर है वो मत्स्य संघ रखा गया। और इस संघ में धौलपुर के जो महाराजा है उस संघ को इस संघ का अध्यक्ष बनाया गया और अलवर के जो शासक है उसको इस संघ का है वो उपाध्यक्ष बनाया गया। तो ये और इस संघ का जो निर्माण किया गया था इस समय, उस समय एक तरह से इसको, इस संघ को ये आश्वासन दे दिया गया था कि जब भी निर्माण होगा राजस्थान का तो आपको सम्मिलित कर लिया जाएगा। इसके अलावा इस संघ का जो क्षेत्रफल था वो उन्नीस हज़ार छः सौ पचपन वर्ग किलोमीटर था। इस संघ की जनसंख्या थी वो अठारह लाख सैंतीस हज़ार नौ सौ चौरानवे थी और इस संघ का जो राजस्व था वो एक लाख तिरासी हज़ार एक एक सौ तिरासी लाख या एक करोड़ जो हम कह सकते हैं कि तिरासी लाख है वो हम कह सकते हैं, वो उनकी राजस्व था। और एक तरह से जैसे मैंने बताया कि शोभाराम के नेतृत्व में इस संघ का है वो इस, ये संघ है वो अस्तित्व के अंदर आया। और इस संघ के विषय में हम ये भी कह सकते हैं कि क्योंकि इन चारों शासकों का के अधिक शासक पद है वो समाप्त कर दिए गए थे, इसलिए इन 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 शासकों को निर्वहन करने के लिए वो प्रिवी पर्स या पेंशन का प्रावधान किया गया जिसके तहत अलवर के जो शासक हैं उनको है वो पाँच लाख बीस हज़ार रुपये वार्षिक और भरतपुर के शासक को पाँच लाख बीस हज़ार रुपये वार्षिक और धौलपुर के शासक को दो लाख चौंसठ हज़ार रुपये और करौली के शासक को एक लाख पाँच हज़ार रुपये वार्षिक है वो देना वो तय किया गया। तो इस तरह से क्या है कि जो सबसे पहले जो राजस्थान के एकीकरण का जो सबसे जो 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 पहला जो चरण है वो प्रारंभ हुआ, वो मत्स्य संघ के निर्माण के साथ राजस्थान के एकीकरण की जो प्रक्रिया है वो वो प्रारंभ हुई। और जो मत्स्य संघ है उसका जो ऐतिहासिक महत्व था इस प्रदेश का, क्योंकि इस प्रदेश के अंदर है वो मत्स्य मत्स्य जो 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 पांडवों ने अपना अज्ञातवास है वो मत्स्य प्रदेश के अंदर वो व्यतीत किया था। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि राजस्थान के एकीकरण की जो प्रक्रिया का जो प्रथम चरण है वो मत्स्य संघ के निर्माण के साथ ही होता है। और मत्स्य संघ के निर्माण के जो पश्चात है राजस्थान के एकीकरण का जो जब हम दूसरे चरण की हम बात करते हैं तो दूसरे चरण है वो 25 मार्च 1948 को होता है। और एक तरह से क्या है कि जो पूर्वी राजस्थान के जो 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 नौ रियासत थी, उन्होंने एक तरह से क्या है कि दूरदर्शिता और व्यवहारिक दृष्टिकोण अपनाते हुए वो एक तरह से संघ के अंदर है वो मिलना है वो का निर्णय लिया। और ऐसी स्थिति में जो पूर्वी राजस्थान की जो कोटा बूंदी झालावाड़ डूंगरपुर प्रतापगढ़ बांसवाड़ा शाहपुरा टोंक किशनगढ़ है, उनको मिला करके है वो एक तरह से क्या है कि दूसरा जो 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 जिसको राजस्थान संघ हम कहते हैं या जिसको पूर्वी राजस्थान कहते हैं, उस संघ का निर्माण है वो किया गया। और इसके अंतर्गत ही जो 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 कुशलगढ़ जो जो ठिकाना है उसको भी इसके अंदर मिला लिया गया। तो राजस्थान के एकीकरण का जो दूसरा चरण है वो अगले अगले व्याख्यान में हम चर्चा करेंगे। तो आज हमने राजस्थान के एकीकरण की जो प्रमुख समस्या है उसके विषय में चर्चा की कि राजस्थान का के जो एकीकरण उसके समक्ष क्या क्या चुनौतियाँ थी और उन चुनौतियों का सामना है वो किस प्रकार से है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल और उनकी जो टीम है उन्होंने किया और उसके पश्चात किस प्रकार है राजस्थान के एकीकरण का जो प्रथम चरण है, जो राजस्थान के एकीकरण जो सात चरणों में पूरा हुआ उसका जो प्रथम चरण है जिसको मत्स्य संघ कहा जाता है, अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को उसका किस प्रकार से निर्माण होता है और उस उस उन, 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 उस मत्स्य संघ के अंतर्गत किस प्रकार राजस्थान की जो चार रियासत है, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली है, उनको आपस में मिलना है वो कि मिलने के लिए स्वीकार मिलने के लिए वो मना लिया जाता है और किस प्रकार इस संघ का नाम है मत्स्य संघ है वो रख दिया जाता है। और कल हम राजस्थान के एकीकरण की जो दूसरे चरण है और अन्य चरण है उसकी चर्चा है वो अगले व्याख्यान में करेंगे। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।